ओम ओम सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धनधान्य सुतान्विता मनुष्यो मत्प्रसादेन भविष्यति न संशया। नमस्कार, स्वागत है आपका Acharya Vani में। तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा समय, ये हम आपके समक्ष उपस्थित है बताने के लिए। जुलाई का मध्य भाग तुला राशि वालों के लिए क्या कुछ करने वाला है ये आप जान लीजिए। देखिए, जुलाई का महीना वैसे ही विशेष तौर पर कई महत्वपूर्ण परिवर्तनों को लेकर आया है और शनि मंगल का टकराव चल ही रहा है, शुक्र का परिवर्तन हुआ मंगल के साथ और साथ साथ ये टकराव जो है बड़े विकट स्थिति में उत्पन्न करने के योग बना सकता है। ऐसे में बृहस्पति भी विशेष तौर पर आगे बढ़ते दिखाई दे रहे हैं और ग्रहों का योग बुध भी उदय होने के योग बना रहे हैं और जुलाई के मध्य भाग में सूर्य परिवर्तन भी होगा। ये सारे ग्रह योग आपकी राशि के अनुसार से कहाँ आपको पहुंचा सकते हैं, तो तुला राशि वालों इस बात को आपको समझना चाहिए। देखिए, तुला राशि वालों के लिए यदि हम बात करें जुलाई के मध्य भाग में, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं 11 जुलाई की। 11 जुलाई का पंचांग दिखाता है कि उस दिन आ, सावन के महीने के कृष्ण पक्ष की विशेष तौर पर नवमी तिथि है, मंगलवार का अवसर है और ऐसे में ग्रहों का योगायोग आपके लिए अनुकूल बना हुआ है, लाभ की स्थिति बनाता दिखाई दे रहा है। ऐसे में चंद्रमा धन आगमन के योग बना रहा है, बृहस्पति के साथ चंद्रमा, राहु के साथ चंद्रमा सप्तम भाव में जिस प्रकार से सुंदर योग आपकी राशि के अनुसार से बन रहा है, आपको आगे बढ़ने के अवसर प्राप्त होंगे। यदि आप अपने मन की बात सुनते हुए आगे बढ़ेंगे तो बहुत सुंदर तरीके से आपको लाभ की स्थिति बन सकती है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ कष्ट घेर घोट कर आपके समक्ष आने के योग बनाएंगे। लेकिन थोड़ा मन की बात सुनते हुए कार्य करें, जो इंट्यूशन है उसका लाभ लेते हुए कार्य करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। एक बात का और ध्यान रखें, विशेष तौर पर तुला राशि वालों के लिए ध्यान ये रखना है कि इस दिन गंडमूल नक्षत्र विद्यमान है। जो लोग बच्चे जातक जन्म ले रहे हैं आपके घर में इस राशि से संबंध रखते हैं तो इस दिन जन्म ले रहे हैं तो उनकी मूल शांति अवश्य कराइएगा, अन्यथा वो जातक स्वयं के लिए भी परिवार के लिए भारी रहेगा। हम बात करें और एक बात और, उस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग विद्यमान है। नया कार्य आरंभ करने के लिए सुबह से ही दिन अच्छा है तो इस दिन का लाभ लें। सुबह साढ़े पाँच बजे से लेकर शाम के सात बजे तक सर्वार्थ सिद्धि योग विद्यमान है। फिर दो तीन दिन ये योग नहीं बनेगा तो इससे आप लाभ ले सकते हैं। नया कार्य आरंभ करने के लिए समय अनुकूल रहेगा। वहीं बारह जुलाई की यदि हम बात करें तो दशमी तिथि और साथ साथ बुधवार का अवसर, तो ग्रह योग आपके लिए आज भी अनुकूल है बढ़िया तरीके से। लेकिन भद्रा विद्यमान है, सुबह पाँच बज के पचपन मिनट से लेकर शाम के छः बजे तक भद्रा रहेगी। तो नया कार्य करने के लिए विशेष तौर पे दिन अच्छा नहीं है, लेकिन पुराने जो कार्य कर रहे हैं उन सब में पूरी तरह से लाभ की स्थिति प्रशस्त रूप से बनती दिखाई दे रही। धन आगमन की सूचना ये दिन लेकर आया है। वहीं तेरह तारीख की यदि हम बात करें तो उस दिन बृहस्पतिवार का अवसर, एकादशी तिथि और चंद्रमा का परिवर्तन वृषभ राशि में होने जा रहा है। इस दिन कामदा एकादशी है। कोशिश ये करनी चाहिए हर व्यक्ति को अपने विशेष तौर पर ब्राह्मणों की सेवा, साधुजन की सेवा, उनके निमित्त वस्त्रदान इत्यादि अवश्य करने का प्रयास करें।
और ऐसे में चातुर्मास चल रहा है तो ऐसे में विशेष तौर पे साधु संत इत्यादि का आशीर्वाद लेने से समस्त प्रकार के कष्टों को दूर करने के अवसर आपको बन सकते हैं। कामदा एकादशी के दिन भगवान विष्णु का पंचोपचार षोडशोपचार पूजन कर कर उनका चरणामृत ग्रहण करने से भी कष्ट दूर हो जाते हैं। और साथ साथ आपके ग्रह गणना विशेष तौर पर दिखा रही है कि समय थोड़ा भारी है, इस बात का ध्यान रखते हुए कार्य करें। चंद्रमा वृषभ में जो आए हैं सुबह चार बजे आपके लिए थोड़ी सी खर्चे बढ़ाने वाली स्थिति बना सकते हैं। स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए कार्य आपको करना चाहिए। वहीं चौदह तारीख की यदि हम बात करें तो उस दिन शुक्रवार का अवसर द्वादशी तिथि और प्रदोष के सुंदर योग बन रहे हैं, क्योंकि शाम के समय त्रयोदशी का आगमन हो जाएगा। तो तुला राशि वालों ये समझो कि आपकी राशि के अनुसार से शनि महाराज आपको विशेष तौर पे ग्रहों का प्रसन्न करने का प्रयास करना चाहिए। आजकल विशेष तौर पे एक बात समझें कि देवशयनी एकादशी से समस्त राज्य सत्ता जो होती है, संसार का कार्य जो होता है, भगवान शिव के हाथ में आ जाता है। तो ऐसे में शिव को प्रसन्न करने की सुंदर तिथि है। कोशिश करें शाम के समय विशेष तौर पे भगवान शिव का अभिषेक करें, थोड़ा बेलपत्र भगवान को अर्पित करें। ऐसे में ग्रह अनुकूल हो जाएंगे। चंद्रमा थोड़ा अशुभ चल रहा है, बेलपत्र भगवान को अर्पित यदि सुबह सुबह करेंगे, शाम को अर्पित करेंगे तो देखिएगा चंद्रमा आपके अनुकूल होकर लाभ की स्थिति प्रशस्त करेंगे। शुक्रवार के दिन जो ये प्रदोष पड़ रहा है, ये व्यवसायिक दृष्टिकोण से आपके लिए आगे बढ़ने के योग बना सकता है। ऐसे में इसका लाभ लेना चाहिए। शिव का अभिषेक करें, पार्वती जी का अभिषेक करें भगवान का, और साथ साथ उन पर बेलपत्र अर्पित करें, समस्त कष्ट दूर होने के योग बनेंगे। वहीं हम बात करें पंद्रह तारीख की ग्रह गणना के अनुसार से, तो पंद्रह तारीख को शनिवार है, उस दिन मासिक शिवरात्रि है, त्रयोदशी उदय तिथि के रूप में, लेकिन बाद में सुंदर योग बनाएगी। तो आप कोशिश करें, जो सुबह का समय है वो आपकी राशि के अनुसार से थोड़ा भारी है। दोपहर को ग्यारह बज के पच्चीस मिनट के बाद चंद्रमा का जैसे ही परिवर्तन होगा, यह आपके लिए उन्नति के योग बनाएगा, लाभ की स्थिति उत्पन्न करेगा। मासिक शिवरात्रि है और साथ साथ बुध भी उदय होने के योग बना रहे हैं, तो ये सारी स्थिति आपके लिए अनुकूल हो सकती है। थोड़ी सी मैनेजिंग कैपेसिटी में आपकी एनहांसमेंट हो सकती है, बहुत चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने में आपकी शक्ति बड़ी सुंदर तरीके से बन सकती है, तो इसका आपको लाभ लेने का प्रयास करना चाहिए। शनिवार का अवसर है, कोशिश करें भगवान शिव का अभिषेक थोड़े से तिलों के द्वारा करने का प्रयास करें। तिलोदक के द्वारा करेंगे तो आपके शनि भी अनुकूल हो जाएंगे, सुंदर योग बनाएंगे, आपके लिए ग्रह का कष्ट भी दूर होगा। वहीं हम बात करें सोलह तारीख की ग्रह गणना के अनुसार से, तो सोलह तारीख को रविवार का अवसर और उस दिन संक्रांति का जो है शुभ योग भी पड़ रहा है, तो इसलिए शुभ योग रहेगा। ऐसे में सूर्य को प्रसन्न करने का प्रयास करें। भगवान सूर्य के निमित्त तो सुबह सुबह उन्हें अर्घ दें, गायत्री का पाठ करें, आपके लिए कल्याणकारी रहेगा। ग्रह गणना आपके लिए अनुकूल बनी हुई है। धर्म कार्यों में जितना आप अपने आप को लिप्त करेंगे उससे और ज़्यादा पुण्यों का उदय होगा और आपके मन में भी सदाचरण उत्पन्न होने के योग दिखाई देते हैं। मन से आप शांत रहेंगे, सरल रहेंगे, ऐसा योग भी बन रहा है।
यदि सत्रह तारीख की हम बात करें तो उस दिन सोमवार का अवसर, सावन का सोमवार, संक्रांति का पुण्य और साथ साथ सोमवती अमावस्या का शुभ अवसर, कई ग्रहों का योगायोग आपके लिए बड़ा सुंदर बन के आ रहा है। तो ऐसे में कोशिश ये करनी चाहिए, सबसे पहले तो सोमवती अमावस्या का लाभ लेने का प्रयास करना चाहिए। गरीबों को भोजन कराएं, अपने पितरों के निमित्त तर्पण करें और सोमवती अमावस्या के दिन तो साथ साथ सावन के महीने में सोमवती अमावस्या का योग बन रहा है, बड़ा शुभ योग बन रहा है। ऐसे में हमने इस शुभ योग का लाभ लेते हुए विवेकानंद योगाश्रम में सुंदर तरीके से द्वितीय सोमवार पर सावन के हमने बड़ा रुद्राभिषेक रखा है। आप इसमें सम्मिलित हो सकते हैं, लाभ के योग बनेंगे, स्थिति आपके अनुकूल होंगी, बहुत अच्छे ग्रहों का योगा योग बन रहा है, आगे बढ़ने के अवसर आपको प्राप्त होंगे। ऐसी ग्रह गणना विशेष तौर पर दिखाई दे रही है। और अब हम बात कर लें अट्ठारह तारीख की, तो अट्ठारह तारीख को मलमास आरंभ होगा, प्रतिपदा तिथि है, मंगलवार का अवसर है और ये मलमास केवल पुण्य कार्यों के लिए प्रशस्त माना जाता है और कोई नया कार्य आरंभ इसमें नहीं करना चाहिए। और साथ साथ इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि शादी विवाह इत्यादि के लिए, गृह प्रवेश इत्यादि के लिए दिन शुभ नहीं माने जाते हैं, तो इनसे बचने का प्रयास करना चाहिए। लेकिन आपकी राशि के अनुसार यदि हम बात करें तुला राशि वालों, तो ग्रहों की स्थिति अनुकूल बनी हुई है, लाभ की स्थिति प्रशस्त होगी, आगे बढ़ने के अवसर आपको प्राप्त होंगे, पुण्यों के उदय होने से आपके मन में प्रसन्नता का वातावरण रहेगा। वहीं हम बात करें उन्नीस तारीख की, तो बुधवार का अवसर, द्वितीया तिथि, इस दिन चंद्र दर्शन भी होंगे और साथ साथ बुधवार का अवसर पड़ रहा है और ग्रहों का परिवर्तन भी हो रहा है। तो आपकी राशि के अनुसार से बुध के साथ चंद्रमा का जो शुभ योग बनेगा यह आपके लिए विशेष तौर पर लाभ की स्थिति बनाता दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। देखिए एक बात का ध्यान रखिए, गंडमूल नक्षत्र फिर विद्यमान हो गया है। ऐसे में यदि आपके घर में कोई बालक का जन्म होने ले रहा है हो रहा है तो विशेष तौर पर उनकी मूल शांति अवश्य कराने का आपको प्रयास करना चाहिए। बीस तारीख को ग्रहों गणना विशेष तौर पर बड़ा परिवर्तन दिखा रही है, महत्वपूर्ण आपके लिए लाभ की स्थिति बना रही है, आगे बढ़ने का अवसर आपको प्राप्त होगा। कन्या पूजन करने से आपके लिए बहुत सारे कष्ट दूर होने के योग बन सकते हैं। ग्रहों की स्थिति आपकी राशि के अनुसार से लाभ की सूचना, पूर्व सूचना आती दिखाई दे रही है। सुबह के समय से की बजाय दोपहर के बाद का समय, यानी मध्याह्न के बाद, करीब करीब रात दोपहर को बारह बजे के बाद का समय आपके लिए ज़्यादा अनुकूल दिखाई देता है। तो कोशिश ये करें अपना दिन का आरंभ करें, पूरा दिन आपके लिए अच्छा बना रहेगा, शुभ बना रहेगा। धन्यवाद।